Hello friends, welcome to my channel UPPCS with Chauhan. Guys, हम घटना चक्र की जो सीरीज़ कर रहे थे उसमें हम सामान्य विज्ञान में भी आ, कर रहे थे भौतिक विज्ञान, और उसमें हम चैप्टर नंबर सेवन तक कर चुके थे और चैप्टर नंबर एट के एट के जो नोट्स हैं वो हम कंप्लीट कर चुके थे और जो चैप्टर नंबर एट है ये नोट्स हम कंप्लीट कर चुके थे। तो कौन सा है चैप्टर नंबर एट है, वो है आपका तरंगति। तो गाइस इसके नोट्स कंप्लीट हैं, आज हम करेंगे इसके क्वेश्चन आंसर। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन है वो लिखा है निम्न में से आ, कौन सी यांत्रिक तरंगे हैं। यांत्रिक तरंगे वो होती हैं जिसके लिए जिसके संचरण के लिए क्या होता है, माध्यम की आवश्यकता होती है, प्लस उसमें जो माध्यम के कण हैं वो आगे नहीं बढ़ते, सिर्फ और सिर्फ ऊर्जा आगे बढ़ती है। जैसे कि गाइस हमने नोट्स में पढ़ा था पिछली वीडियो में, तो इसमें देखिए माध्य जो रेडियो तरंगे हैं वो यांत्रिक तरंगे नहीं है, वो विद्युत चुंबकीय तरंगे, क्योंकि इसके आ, इसके जो स्थानांतरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, यानी कि निर्वात में संचरित मतलब ट्रैवल कर सकती है। एक्सरे भी आपकी क्या है, निर्वात में ट्रैवल हो सकती है और प्रकाश किरण भी हो सकती है। लेकिन जो ध्वनि तरंगे हैं उसके लिए हमें माध्यम की आवश्यकता पड़ती है। यही लिखा है, इसमें लिखा है उपयुक्त विकल्पों में ध्वनि तरंगे यानी कि साउंड वेव यांत्रिक तरंगे हैं, जबकि जो रेडियो तरंगे हैं और आपकी एक्सरे है, प्रकाश तरंगे हैं, कौन सी होती है, विद्युत चुंबकीय तरंगे होती है। यांत्रिक तरंगे किसी भौतिक माध्यम में उत्पन्न वह विक्षोभ हैं जो अपना स्वरूप बिना बदले माध्यम में एक निश्चित चाल से आगे बढ़ती हैं और यांत्रिक तरंगे माध्यम के कणों की सीमित गति के द्वारा ऊर्जा और संवेग का संचरण करती हैं, परंतु माध्यम अपने ही स्थान पर बना रहता है, यानी कि जो कण है वो अपने ही स्थान पर बना रहता है, वो आगे नहीं जाता। अब इसमें लिखा है दीर्घ रेडियो तरंग पृथ्वी की किस सतह से परावर्तित होती है। गाइस जैसे कि हम जानते हैं पृथ्वी है, पृथ्वी के ऊपर बहुत सारी लेयर होती है, जैसे क्षोभ मंडल होती है, समताप मंडल होती है, मध्य मंडल होती है, इसी तरह से होती है, ठीक है। तो गाइस उसमें एक होती है आयन मंडल, सबसे ऊपर होती है आ, कुछ 80 किलोमीटर के ऊपर से आपको आयन मंडल मिलना स्टार्ट होती है। और वहीं से क्या होता है, जब भी, भी आप कोई सिग्नल जो है आपका पृथ्वी से ऊपर की तरफ जाता है तो जो आयन मंडल है वहाँ से टकरा के वापस आता है। तो वही चीज़ इसने बोली है, दीर्घ रेडियो रेडियो तरंगे जो है पृथ्वी की किस सतह से परावर्तित होती है। तो गाइस होती है परावर्तित यानी कि टकरा के वापस आती है, तो वो होती है आयन मंडल। तो आयन मंडल से वापस आती है टकरा के, ठीक है। और ये कितनी ऊंचाई पे होता है, वो होता है अस्सी से लेकर चालीस किलोमीटर की ऊंचाई पे होता है। गाइस अब नेक्स्ट क्वेश्चन है बेतार, यानी कि वायरलेस कम्युनिकेशन में भी अगर जो आपका पृथ्वी की के धरातल लिखा है बेतार आ, के तार, देखिए ये लिखा है वायरलेस कम्युनिकेशन का संपर्क पृथ्वी के धरातल को परावर्तित किया जाता है, ठीक है। देखिए इसमें भी वही लिखा है कि कहाँ से आपकी जो है टकरा के वापस आती है, तो वो आती है आइनोस्फीयर से आती है, मतलब आयन मंडल को इंग्लिश में बोलते हैं आयनोस्फीयर। फिर लिखा है रेडियो तरंगों के विक्षेप के लिए वायुमंडल में निम्नलिखित स्तरों में से कौन सा स्तर उच्च, फिर वही है रेडियो तरंगों के विक्षेप के लिए कौन सा स्तर, तो वही है आयन मंडल।
कौन सी तरंगे शून्य में संचरण नहीं करती? शून्य का मतलब होता है आपका निर्वात। निर्वात यानी कि वैक्यूम, जहाँ पे कोई वायुमंडल नहीं होता, ठीक है, गैसेस नहीं होती है, वो होता है आपका निर्वात वैक्यूम, ठीक है। तो हम जानते हैं कि निर्वात में प्रकाश तरंगे ट्रैवल करती हैं पहला, ठीक है, और आपकी ऊष्मा भी ट्रैवल करती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, ये भी वेव्स होती हैं, प्रकाश जो तरंगे होती है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स ही होती हैं, ठीक है। कौन नहीं करती, किसके लिए माध्यम की जरूरत होती है, वो होती है ध्वनि। ध्वनि के लिए हमें माध्यम की जरूरत होती है, ठीक है। तो इसका आंसर है ध्वनि। तो इस इसमें लिखा है ध्वनि तरंगों के संचरण के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता होती है। ध्वनि तरंगें निर्वात या शून्य में आ, में नहीं आ, गति नहीं कर सकती हैं। यही कारण है कि चंद्रमा पर, देखिए इसने वही लिखा है कि चंद्रमा पर अगर दो व्यक्ति खड़े हैं और वो एक दूसरे से बात करते हैं तो एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति की आवाज़ नहीं आती है। क्यों? क्योंकि वो ध्वनि तरंग है और वहाँ पर होता है निर्वात, तो वो आगे ट्रैवल नहीं करती, ठीक है। अब इसमें लिखा है तरंगे दो प्रकार की होती है, अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य तरंग। तो जो ध्वनि तरंग है वो आपकी कौन सी तरंग है, वो आपकी है अनुदैर्ध्य, यानी कि ये वाली। लिखा है कॉस्मिक किरणें। एक्चुअली कॉस्मिक किरणें क्या होती है, ये आवेशित कण होते हैं। आइए थोड़ा इसका वो देखते हैं व्याख्या। लिखा है कॉस्मिक किरणें विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम का भाग नहीं होती है, ठीक है। और ये क्या है, उच्च ऊर्जा के आवेशित कण होते हैं। क्या होते हैं, एक ये क्या होते हैं, आवेशित कण होते हैं जिसमें बहुत सारी ऊर्जा होती है, उच्च ऊर्जा की, जो अंतरिक्ष में लगभग किस गति से ट्रेवल करते हैं, प्रकाश की गति से चलता है। लिखा है कॉस्मिक किरणों से संबंध में निम्न कथनों में से कौन सा सही नहीं है, इसका आंसर देखते हैं। ए लिखा है, इसमें लिखा है वे विद्युत चुंबकीय तरंगे होती है, नहीं ये एक आवेशित कण है, ना कि विद्युत चुंबकीय तरंगे, ठीक है। और इसमें ऊर्जा बहुत ज़्यादा होती है, ऊर्जा ज़्यादा होती है यानी कि इसकी आवृत्ति ज़्यादा है और इसकी जो वेवलेंथ है फिर कम होगी, यानी तरंगदैर्ध्य बहुत छोटी होती है, बिल्कुल सही है, तरंगदैर्घ्य छोटी होती है। ये बहुत अधिक ऊर्जा वाले आवेशित कणों से बनी होती है, बिल्कुल हमने यही बात कही है कि आवेशित कणों से बनी होती है और उसमें ऊर्जा बहुत ज़्यादा होती है। ये सूर्य से उत्पन्न होती है, बिल्कुल सही है, और इसकी जो चाल होती है वो भी वही होती है जो जो प्रकाश की चाल होती है। फिर लिखा है जो अल्ट्रा हाई फ्रिक्वेंसी यानी कि परा उच्च आवृत्ति, मतलब बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंसी की तरंग साधारणतः संचारित की जाती है, ठीक है। इसमें लिखा है आंसर है अंतरिक्ष तरंगों के रूप में, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो आपकी फ्रीक्वेंसी होती है यानी कि आवृत्ति होती है किसमें होती है, अंतरिक्ष तरंगों में ही होती है, जो सूर्य से आ रही होती है उसमें सबसे ज़्यादा होती है, और उसमें भी आपकी गामा किरणें हम जानते हैं कि सबसे ज़्यादा गामा में होती है, ठीक है। अब इसमें लिखा है परा उच्च आवृत्ति की तरंगें साधारणतः अंतरिक्ष तरंगों के रूप में संचरित होती हैं। इसके अलावा अंतरिक्ष तरंगों के रूप में बहुत उच्च आवृत्ति यानी कि वेरी हाई फ्रिक्वेंसी की तरंगों तथा सूक्ष्म तरंगों का भी संचरण होता है, ठीक है। लाइक हमने कौन कौन सी पढ़ा था, एक हमने पढ़ा था गामा, गामा के बाद हमने पढ़ा था एक्सरे, उसके बाद हमने पढ़ा था अल्ट्रावायलेट, फिर हमने देखा था विजुअल लाइट्स जो हम देख पाते हैं जिसमें सात कलर होते हैं वो, उसके बाद हमने देखा था इंफ्रारेड, और उसके बाद हमने गाइस उसके बाद हमने क्या देखा था, हाँ उसके बाद हमने देखा था माइक्रोवेव, और माइक्रोवेव के बाद हमने देखा था रेडियो वेव, ठीक है। हमने ये सारी देखा था। तो ये सारी क्या है फ्रिक्वेंसी इन सबकी, उसमें भी सबसे ज़्यादा फ्रिक्वेंसी किसकी होती है, इससे, उससे कम, इससे, फिर ये और कम, ये उससे कम, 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 बहुत कम, यानी कि इसकी जो वेवलेंथ होती है वो बहुत ज़्यादा है, तो वेवलेंथ इसकी सबसे ज़्यादा होती है, वेवलेंथ इसकी यानी कि तरंगदैर्घ्य इसकी कम होती है।
ठीक है गाइस, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। लिखा है दो, दो उत्तरोत्तर श्रृंग और दो, देखिए वही क्वेश्चन है, इसने कहा है कि दो श्रृंग और दो गर्त की जो बीच की दूरी होती है उसको हम बोलते हैं वेवलेंथ। कल मतलब नेक्स्ट लास्ट वीडियो में हमने यही देखा था, दो श्रृंग और दो गर्त के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं। सपोज कि ये हमारे पास तरंग है, इसने कहा एक ये श्रृंग है, एक ये श्रृंग है, ये गर्त है, ये गर्त है, तो दो श्रृंगों के बीच की दूरी को हम क्या बोलते हैं, लैम्डा यानी कि वेवलेंथ बोलते हैं। और दो गर्त के बीच की दूरी या तो ले लो तो उसको भी हम क्या बोलते हैं, वेवलेंथ बोलते हैं। गाइस यही चीज़ इसमें लिखी हुई है, आप इसे पढ़ लीजिएगा, कुछ अलग है नहीं, हमने इसे एक्सप्लेन किया था कल के वीडियो में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए निम्न में से किसको प्रयोग में लाया जाता है? तो इसका आंसर है एक्सरे, एक्स किरणें। इसने कहा क्रिस्टलीय या मणि विज्ञान एक प्रायोगिक विज्ञान है जिसमें क्रिस्टलों में परमाणुओं के विन्यास का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। और एक्सरे, एक्स किरणों के विवर्तन द्वारा क्रिस्टलों की संरचना का अध्ययन किया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक रडार जो शत्रु के वायुयान की उपस्थिति का पता लगाता है प्रयोग करता है, क्या करता है? वो करता है रेडियो फ्रीक्वेंसी को प्रयोग करता है। किसको? रेडियो फ्रीक्वेंसी को प्रयोग करता है। फिर इसमें लिखा है रडार एक ऐसी प्रणाली है जिसमें विद्युत चुंबकीय तरंगे विशेषता रेडियो तरंगों की सहायता की सहायता से स्थिर और गतिमान दोनों प्रकार की वस्तुओं की रेंज, ऊंचाई और दिशा, गति का पता लगाया जा सकता है। इसमें क्या है, सपोज ये रडार है, यहाँ पे कुछ एक प्लेन जा रहा है, प्लेन ये जो यहाँ से सिग्नल उस पर जाएगा और टकरा के इसके पास वापस आ जाएगा। तो हमें इससे क्या-क्या चीज़ें पता चल जाती हैं, हमें पता चल जाता है कि उसकी रेंज क्या है, उसकी ऊंचाई कितनी है, दिशा कितनी है और गति कितनी है उस प्लेन की, सब कुछ पता चलता है। किसकी, किसकी हेल्प से पता चलता है हमको? रडार की हेल्प से। अब लिखा है जब सम, जब समताप मंडल में ओजोन का अपक्षय होता है तो पृथ्वी के धरातल पर पतित विकिरण की तरंगदैर्ध्य कितनी होती है? तो गाइस इसका आंसर है ten to power minus seven metre. तो इसमें लिखा है पराबैंगनी विकिरण, देखिए तीन प्रकार के होते हैं। अल्ट्रावायलेट जो रेज होती हैं वो तीन प्रकार की होती है, अल्ट्रावायलेट ए विकिरण, अल्ट्रावायलेट बी और सी, ठीक है। सबकी तरंगदैर्ध्य अलग अलग होती हैं। जो ए है उसकी होती है थ्री टू मतलब थ्री ट्वेंटी से लेकर चार सौ नैनोमीटर तक होती है, बी की होती है दो सौ, दो सौ अस्सी से तीन सौ बीस और सी की होती है दस, एक सौ से लेकर दो सौ अस्सी। और सबसे ज़्यादा घातक किसकी होगी? जिसमें ऊर्जा सबसे ज़्यादा होती है। तो ऊर्जा सबसे ज़्यादा किसमें होती है? जिसकी वेवलेंथ सबसे कम होती है। तो हम देख रहे हैं सबसे कम वेवलेंथ इसकी है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि इसमें पृथ्वी की जो पहले ए वाली है तो इसमें ये पृथ्वी की सतह पर आसानी से पहुंच जाती है, ठीक है। और दूसरा इसमें लिखा है बी, देखिए ओजोन मंडल जो होता है समताप मंडल में होता है, ओजोन परत होती है, ठीक है, जो अल्ट्रावायलेट किरणों को पृथ्वी तक आने से रोकती है, ठीक है। तो लेकिन क्या होता है, जो अल्ट्रावायलेट ए है वो पृथ्वी की सतह पर आसानी से पहुंच जाता है। तो अब हम बात करेंगे अल्ट्रावायलेट बी की बात करेंगे, तो इसमें लिखा है कि जो ओजोन परत द्वारा अवशोषित होता है, ठीक है, उसका कुछ रूप जो होता है आंशिक रूप होता है, वो क्या होता है ओजोन परत द्वारा अवशोषित होता है, परंतु उसकी कुछ मात्रा पृथ्वी तक पहुँच जाती है, ठीक है। सबसे घातक होती है हमारी सी, ठीक है। तो ये ओजोन परत द्वारा सर्वाधिक प्रभाव, तो ये लिखा है ये विकिरण ओजोन परत द्वारा सर्वाधिक क्या होती है, प्रभावित होती है। तो ये इसमें लिखा है पतित विकिरण की न्यूनतम तरंगदैर्ध्य क्या है आपकी सौ, सबसे कम तरंगदैर्ध्य कौन सी है हमने अभी इन तीनों में सबसे कम हमने क्या देखी, सौ नैनोमीटर, ठीक है। तो इसने लिखा है सौ नैनोमीटर, हम कैसे लिखेंगे, एक नैनोमीटर क्या होता है आपका ये one into ten to power minus nine, क्या होता है ten to power minus nine. फिर सौ को करेंगे तो हम क्या करेंगे, सौ मल्टीप्लाई कर देंगे तो सौ into ten to power minus nine. अब ये तो है दस की घात दो, ये है दस की घात माइनस नौ। तो माइनस नौ में से अगर हम अगर हम इस तरह से करते हैं माइनस, सॉरी गाइस, तो जैसे हम लिखते हैं माइनस नाइन प्लस टू ही तो है ये, ये प्लस में है, ये माइनस में है, तो ये आ जाएगा माइनस सेवन। तो ये हो गया आपका आंसर माइनस सेवन। आगे बढ़ते हैं इसमें लिखा है निम्नलिखित में से किस एक प्रकार प्रकाश की तरंगों का प्रयोग रात्रि दृष्टि उपकरण में किया जाता है, यानी कि ऐसी कौन सी तरंग है जिसको हम रात में देखने के लिए यूज़ करते हैं, तो होती है इंफ्रारेड। इंफ्रारेड को हिंदी में बोलते हैं अवरक्त तरंगे। इसमें लिखा है अवरक्त तरंगे या इंफ्रारेड वेव्स विद्युत चुंबकीय तरंगों का एक प्रकार है और इसकी जो तरंगदैर्ध्य यानी कि वेवलेंथ है दृश्य प्रकाश से अधिक होती है। मतलब इसकी जो वेवलेंथ है वो क्या होगी, जो दृश्य प्रकाश है उससे अधिक होगी। और इसका जो प्रयोग है क्या करते हैं हम इसको लक्ष्य को ढूंढने में, निरीक्षण करने में, रात्रि दृष्टि के लिए हम इसको आदि के लिए जो है सैनिकों द्वारा किया जाता है, ठीक है। बस इसने कहा दृश्य प्रकाश से वेवलेंथ इसकी क्या होती है आपकी ज़्यादा होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। लिखा है दूर संचार के लिए प्रयुक्त तरंगें होती हैं। दूर संचार यानी कि वायरलेस कम्युनिकेशन के लिए आप किसका यूज़ करते हैं, आप माइक्रोवेव का या रेडियो वेव का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे रेडियो तो नहीं है, यहाँ पे माइक्रोवेव, तो माइक्रोवेव का हम यूज़ करते हैं। लिखा है टेलीविज़न दर्शक डिश एंटीना प्रयुक्त करते हुए बरसात में उपग्रह सिग्नल नहीं प्राप्त करते हैं क्योंकि, लिखा है कि एंटीना छोटा होता है, ओके मान लिया। वर्षा की बूंदें रेडियो तरंगों को की जो ऊर्जा है उसको अवशोषित कर लेती है। इसमें लिखा वर्षा की बूंदें रेडियो तरंगों की ऊर्जा को मूल दिशा से विचलित कर देती है, ठीक है। तीसरा सही है, पहला भी हमें सही लगा और दूसरा भी सही है, ठीक है। आइए देखें क्या लिखा है। लिखा है बरसात में रेडियो तरंगें वर्षा की बूंदों से टकराकर क्या होती है, आंशिक रूप से या पूर्ण रूप से क्या होती है, परावर्तित हो जाती है। मतलब सपोज कि कोई तरंग आ रही है, वर्षा की बूंद से टकराएगी और कहीं और पहुँच, सपोज आपका घर है यहाँ पे, ठीक है, ये आपका घर है, यहाँ एक वर्षा की बूंद है, यहाँ से तरंग आ रही है जो कि आपके घर पे आनी चाहिए, आने की बजाय क्या होती है, यहाँ तक आई, यहाँ तक आई और उसके बाद टकरा के कहीं और चली गई, तो ऑब्वियसली यहाँ चली गई, यहाँ चली गई, कहीं और चली गई, ठीक है, तो आपके घर तक नहीं आती है, ठीक है। एक तो ये हो गया, ठीक है, टकराती है कहीं और चली जाती है। फिर लिखा है बूंदों और कुछ जो तरंगें होती है वो बूंदों द्वारा क्या है अवशोषित कर ली जाती है। अब वर्षा की बूंदें रेडियो तरंगों की ऊर्जा के मूल दिशा को क्या है विचलित कर देती हैं, जैसे वो जा रही होती है उसको उसकी दिशा ही बदल देती है। और इन कारणों से बरसात में क्या होता है उपग्रह सिग्नल प्राप्त करने में कठिनाई होती है और वर्षा के समय क्या है रेडियो सिग्नल क्या होते हैं कमज़ोर हो जाते हैं और छोटी डिश एंटीना ग्रहण नहीं कर पाता, यानी कि आप डिश एंटीना को भी बढ़ाइए, ठीक है। तो इसमें हमारे पास तीन थे और तीनों सही है। डिश एंटीना छोटा होता है इस वजह से भी प्रॉब्लम होती है और जो वर्षा की बूंदें हैं वो ऊर्जा को अवशोषित कर लेती है। और तीसरा हो गया कि जो है उसकी दिशा को बदल देती है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफएम प्रसारण सेवा में प्रयुक्त होने वाली जो आवृत्ति बैंड है वो कौन सा होता है? इसका आंसर है डी गाइस, इसको रट लीजिए और कुछ नहीं कर सकते। 88 से लेकर 108 मेगाहर्ट्ज़ तक के बीच में हम एफएम का प्रसारण करते हैं। जैसे हम बोलते हैं 92.7 एफएम ऐसे करके, ये वो फ्रीक्वेंसी यानी कि आवृत्ति बताते हैं, ठीक है। तो ये है एफएम प्रसारण सेवा में प्रयुक्त होने वाली जो आवृत्ति बैंड का प्रसारण जो होता है, प्रसार प्रसार मतलब प्रसार क्या होता है, रेंज होती है कि किस रेंज के बीच में आपका एफएम सिग्नल जो है ट्रांसमिट होते हैं या ट्रेवल करते हैं। तो होते हैं एटी एट से लेकर वन हंड्रेड एट मेगाहर्ट्ज़ के बीच में होते हैं, ये उसकी आवृत्ति है। तो एफएम बैंड के लिए यह परास मानक रूप से प्रयोग में किया जाता है, यानी स्टैंडर्ड है, ये रेंज स्टैंडर्ड है, इसको हम यूज़ करते हैं। लिखा है आंतों के रोग के निदान में निम्नलिखित किरणों का उपयोग होता है। किसका यूज़ करते हैं अधिकतर जो चिकित्सीय सेवा में या फिर औद्योगिक में हम अधिकतर एक्सरे का यूज़ करते हैं। तो इसका आंसर है एक्सरे। एक्स किरणों, एक्स किरण एक प्रकार का विद्युत चुंबकीय विकिरण है और चिकित्सा में आंतों के रोगों के निदान के लिए प्रयोग होती है। आगे है सी सीटी स्कैन करने में प्रयोग में लाई जाती है। तो इसमें लिखा है एक्स किरणें, सही है, इसका भी आंसर एक्स किरण है। तो गाइस यहाँ हमारा वीडियो खत्म होता है, सारे क्वेश्चंस हो गए, ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया। गाइस अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you friends. और अगर आपको चैप्टर्स की पीडीएफ चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके जो मैंने लिंक दे रखी है वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you friends.